आज हम बना रहे हैं चीज पफ्स यह बड़ी सी मशीन यहां मैंने रखी हुई है बिकुस जब भी मैं इस तरह की कोई शू पेस्ट्री बनाती हूँ तो उसमें मैं हमेशा अंडे इसमें बीट करती हूँ ठीक है नहीं हो तो परेशान नहीं हो येगा कोई बात नहीं पचास ग्रैम मैंने लिया है पामेशान चीज घ्रेट करके ले ले या पाउडर पामेशान चीज ले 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 100 ग्रैम चेडर चीज है 50 ग्रैम फीका अंसल्टेड मक्षन है 100 ग्रैम मैदा है 50 ग्रैम सूजी है सेमली ना ठीक है चुटकी भर हम इसमें नमक डालेंगे विकुस चीज भी खारा, salty होता है, और तीन अदद अंडे हैं, और जो मैंने, इंग्रीडियन्स मेंने ही लिखा है, वो सिर्फ पानी है, जो मैंने मेथद में लिखा है, धाइसो मिली लीटर पानी को ना पियेगा, एक, एक, मेजरिंग कप में, इस तरह के मेजरिंग कप होते हैं, दे इसके बाद हमने इसमें चुटकी भर नमक डालना है, और अगर मीठा होता है, ये शू पेस्ट्री से हम एकलैस बना रहे होते हैं, तो फिर उसमें हम चीनी भी डालते हैं, जब ये सब कुछ उबालिक आ जाएगा, मखन में, पानी में, मखन पिगल जाएगा, तब फिर मैं फॉरन उठा के इस मैदे को डाल दूँगी एकदम से, और फिर आप यूस करेंगे एक बुरिन चमचा, और खूब जोर से विगरसली आप इसको हिलाएंगे, जब तक वो साइद अफ द पैन छोड़ ना दे, और फिर उसको हम ठंडा करेंगे, ठंडा करने के लिए इस बोल पैस्ट्री के डो में नहीं डालिएगा ठीक है, और फिर आप उसको इंतजार करिएगा, इसको बेक होने में टाइम नहीं लगता है, इसको बस ठंडा करना बहुत ज़रूरी है, ठंडा डो होगा तो बहुत अच्छा ये बेक होगा, आपने याद रखना है, मैं इसको चट पर इसमें आपने पानी डाला, ठीक है, मक्षन और 500 मिलिलीटर पानी, ठीक है, फिर मैं क्या करती हूँ, मैं मैदे में ही डाल देती हूँ, चुटकी भर नमक है ये, ठीक है, और सूजी है, अंडे बाद में जाएंगे, चीज, दोनों चीज है, और ये है, इसको आप पिगलने दीजिए, जैसे ही उबाल आ जाएगा, पानी में मक्षन पिगल जाएगा, तो ये सारी चीज़ें उठा के हमने डाल देनी है, हमेशा हम याद रखते हैं, कि उपर से वो क्रिस्पी हो, अंदर से वो काली हो, ताकि हम उसको फिल कर सकें, इस वाले में हमें फिलिंग कुछ नहीं करने हैं, यह ऐसे ही चीज के ही बनेंगे, ठीक है? तो थोड़ा सा पेशन्टी कुछ चीजों को बनाते हैं, तो पानी और मक्षन उबाल आ जाए, मक्षन पूरा पेगल जाए, उठा के पूरा के पूरा नमक चुटकी भर, सूजी और यह जो है मैदा, यह डाल दीजेगा, मैदे को प्लीज चान येगा, ठीक है, सूजी को भी ह के कच्रा तो कोई नहीं है, उसमें, अंडे कभी भी घरम में डालेगा, I have to do this patiently, so I'll wait, और पानी की मिगदार जितनी लिखी हुई हो, प्लीज उतनी ही डालेगा, ज्यादा वादानी कर लेजेगा, अब आप इसमें, सूजी, नमक और मैदा डालेगे, एक दम से पूरा ही डाल दीजेगा, एक साथ, ठीक है, don't wait, थोड़ा-थोड़ा नही डालिएगा, पूज अकरसा जाएगा, आपने इसको रिगरोसली, एक पुड़न स्पून की साथ कुमाना है, so that's why I'm waiting. चलिए, अब देख लीजे, ये लिया हमने ये पूरा इस तरहां डाल दिया, जब ये पूरा आपने इस तरहां डाला, तो इस तरहां ये mixture पूरा जकरेगा, आप इसको वुड़न चमच के साथ चलाएगा, इसको छोड़िएगा नहीं, नीचे लग जाएगा, ये, एक बॉल सा बन जाएगा, continuously इसको चलाते रहिए, मैदा पकना जरूरी है, मैदा कच्चा ना रह जाएगा, दिखा आपने, इस तरहां करते रहिए उपर नीचे, आपने, ये, ये, इस तरहां करते रहेगा, जल्दी नहीं करियेगा और कोई भी चीज इसमें डालने के लिए देखा अपने इस तरह का होगा चूला बंद और इसको मैं एक और बरतन में निकाल देती हूं ताके आप लोगों को भी नजर आए क्लियर बोल में रख देते हैं इसको ठीक है मैंने डो बना के रख दिया है चीज पफ्स का लेकिन हमें वेट करना है जब बिलकुल ठंडा हो जाएगा तब हम इसको मशीन में डालके बीट करेंगे तब हम इसमें तीन अदद अंडे एक के बाद एक डालेंगे और यह जो मेरे पास यहाँ पामिजान चीज और चेड़ च करना है ठीक है इस डो विल गो इन यार बीटर इसी तरह यह होगा कपराईएगा नहीं और इसको आप में पहले तो अची तरह एक दफा बीट कर लेंगे तरह एक दफा बीट कर लेंगे पिर इसमें आपने एक के बाद एक तीन अदद अंडे डालने हैं एक बीट हो जाए फिर दूसरा पिर तीसरा ठीक है इस टेज पर आपको लगेगा कि बहुत लिक्विडी दो है परिशान नहीं हो यह गा पामिजान चीज इस तरह पाउडर में भी मिलता है ग्रेटिव भी आप कर सकते हैं ब्लॉक में से तो बेसिकली यह शुपेस्ट्री है लेकिन चीज के फ्रेवर वाली शुपेस्ट्री चैडर चीज प्रेवर पामिजान चायर में माचे झाल थीज़ थाजडर में लिक्विड़ प्रेवर दिर्ट्री अवाल है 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 कि साइडों से जरा इसको में अंदर करना चाहती हूं यह बैटर को पूरा कि मशीन नहीं हो तो परेशान नहीं हो यह गा हैंड बीटर से भी होगा और अगर यह मशीन यूज कर रहे हैं तो यह डो वाला जो होक है न यह हुक जो है फोक को इस्तमाल कर यह ठीक है एक बलून विस्क है एक के वाला होक है और इक यह है कि अग्याइब कि अग्याइब कि इस दो को निकाल के मैं वाफिस एक बोल में रख दूँगी ठंडा करेंगे हाथ से छोटे बॉल्स बनाएंगे इसलिकॉन के मैट पर रखके फिर हम इसको बेक कर देंगे ठीक है जितना हो सके आप इसको ठंडा करने का टाइम दीजेगा और अगर टाइम हो तो क्या ही बात है कि मेक शूर कि पूरा चीज अच्छी तरह मिक्स हो जाए आप कोई हर्ब्स डालना चाहें गालेक या कोई भी ड्राइब्स वो भी आप डाल सकते है अब मैं इसको निकाल देती हूं ताके इसको हम अच्छी तरहां थंडा कर लें यहां दे लास्ट बैच अफार चीज पफ्स कमिंग आउट एक बैच मैंने ब्रेक में बेक कर दिया था ठीक है यह देखें अब इनको इतना बेक करना है आपने अब ट्वेंटी मिनिट्स तो सो डिग्री पे 200 डिग्री पे और इस तरहां के नाइस एं लाइट एं एरी होंगे अंदर से विलकुल सॉफ्ट और उपर से इस तरहां क्रुंची एंड क्रिस्पी अगर आप ऐसे करके देख देखा आपने इस तरहां होने चाहिए ठीक है और थोड़े से इस तरहां मैं यहां रखा हुआ है इस तरहां यह क्रैक हो बहुत ही अच्छा है ठीक है बनाईएगा इसी तरहां ट्राय करिएगा हमें फीदबैक दीजेगा और अगर आप इसम को फिल करना चाहते हैं वैसे यह बहुत ही मज़दार से चीजी से हैं अगर फिल करना चाहते हैं जैसे हम एकलेर्स को करते हैं तो फिर आप उसमें क्रीम चीज लीजेगा नमक थोड़ा सा डालिएगा काली मिर्चे डालिए को हर्ब्स डालिए लैसन डालिए और एक पाइपिंग बैग में उसको आप मिनिट और सो रखना है अनमाए ट्रे ताकि जड़ा थोड़ा सा थंडा हो जाए पिर हम इसको यहां प्लैटर पे रख देंगे चॉकले चिप कुकी जो हमने बनाय थे वह भी रेडी है चिकन 65 की रेसिपी पी रेडी है जरूर रेसिपी स्ट्राय कर येगा और हमें फी आप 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 इस रेसिपी को ट्राय करेंगे ठीक है